आज भी कई लोग इस बात से अनजान है कि प्रेग्नेंट होने के लिए कब संभोग करना सही होता है। शादी के बाद भी कई महिलाओं को इस बात की जानकारी नहीं होती है कि पीरियड्स के कितने दिनों के बाद या कितने दिन पहले सेक्स करने से प्रेग्नेंट होने की संभावना बढ़ती है। कई पुरुष भी इस बात से अनजान होते हैं। प्रेग्नेंट होने का समय मासिक धर्म चक्र के फर्टाइल बिंदु पर निर्भर करता है। यदि मासिक धर्म की अवधि 28 दिनों की है तो आप आमतौर पर 14 दिन पहले के आसपास ओव्यूलेट होती है। इस समय में संभोग करना सही माना जाता है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे प्रेग्नेंट होने के लिए कब संभोग या सेक्स करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मैं हूं DR PATHAN और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्रेग्नेंट होने के लिए कब संबंध बनाना चाहिए? When should you have to sex get pregnant? Pregnant होने के लिए पार्टनर्स का सही समय पर संबंध बनाना जरूरी होता है। आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि पीरियड्स के पहले दिन को काउंट करते हुए 9वें दिन से लेकर 17वें दिन के बीच संभोग करना सही माना जाता है। रिसर्च में भी इस बात को साबित किया गया है कि प्रेग्नेंट होने के लिए कपल्स का स्वस्थ होना के साथ-साथ संबंध बनाने की स्थिति और समय भी महत्वपूर्ण होते हैं। आइए विस्तार से जानते हैं प्रेग्नेंट होने के लिए कब संभोग करना चाहिए। प्रेग्नेंट होने के लिए सबसे सही समय आपके मासिक धर्म चक्र के फर्टाइल बिंदु यानी कि फर्टाइल पॉइंट पर निर्भर करता है। फर्टाइल वे दिन होते हैं जब महिलाओं में ओव्यूलेशन की प्रक्रिया सबसे तीव्र होती है। आपकी फर्टाइल विंडो में ओव्यूलेशन से 5 दिन पहले और ओव्यूलेशन का दिन शामिल होता है। आपके ओव्यूलेट से 2 दिन पहले और ओव्यूलेशन के दिन में गर्भधारण करने की संभावना सबसे अधिक होती है। इन दिनों में संभोग करने से प्रेग्नेंट होने की संभावना सबसे अधिक होती है। ओव्यूलेशन के दौरान आपका अंडाशय एक परिपक्व अंडा यानी कि मैच्योर एग रिलीज करता है। यह एग आपके गर्भाशय के रास्ते में फैलोपियन ट्यूब के नीचे अपना रास्ता बनाता है। इस मार्ग पर जब शुक्राणु एग के साथ मिलेंगे तो उसे फर्टिलाइज कर सकते हैं। मालूम हो कि फैलोपियन ट्यूब में शुक्राणु लगभग 5 दिन तक जीवित रह सकते हैं। इसलिए यदि आप गर्भधारण करने की कोशिश कर रही है तो इस बात का ध्यान रखें कि आप ओव्यूलेट कब हो रही है और आपके फैलोपियन ट्यूब में शुक्राणु कितने समय तक जीवित रह सकता है। इन बातों का ध्यान रखकर संभोग करने से प्रेगनेंसी की संभावना बढ़ सकती है।
अब सवाल यह आता है कि ओव्यूलेशन का समय कैसे पता लगाए। ओव्यूलेशन का समय जानने के लिए अपने पास मासिक धर्म चक्र का कैलेंडर रखें या फिर ट्रैक करने के लिए अपने मोबाइल में ऐप का इस्तेमाल करें। प्रत्येक चक्र आपकी मासिक धर्म चक्र अवधि के पहले दिन से शुरू होता है और आपकी अगली मासिक धर्म अवधि शुरू होने से एक दिन पहले समाप्त होता है। इसके लिए अपने मासिक धर्म चक्र के मध्य बिंदु की तलाश करें। उदाहरण के लिए यदि आपकी मासिक धर्म की अवधि 28 यानी कि 28 दिनों की है तो आप आमतौर पर 14 दिन के आसपास ओव्यूलेट हो सकती है। बता दें, हर महिला का मासिक धर्म की अवधि और ओव्यूलेशन टाइमिंग अलग-अलग हो सकता है। तो अगला सवाल ये भी आता है कि ओव्यूलेशन का संकेत क्या है। पहला संकेत है योनि स्राव में परिवर्तन होना। ओव्यूलेट का समय जानने के लिए आप अपने लक्षणों पर भी ध्यान दे सकती है। योनि का स्राव में परिवर्तन होना भी ओव्यूलेशन का संकेत हो सकता है। ओव्यूलेशन के दौरान योनि स्राव का बलगम साफ और गाढ़ा हो जाता है। जब यह बलगम चिकना और बहुत लचीला दिखे तो आप समझ जाएं कि आप ओव्यूलेट है। दूसरा सिम्टम्स है बेसल बॉडी तापमान यानी कि बीबीटी में वृद्धि होना। ओव्यूलेशन के दौरान महिलाओं के शरीर का तापमान तुलनात्मक रूप से बढ़ जाता है। अगर आपके शरीर के तापमान में मामूली वृद्धि दिखे तो यह ओव्यूलेशन के संकेत हो सकते हैं। हालांकि ओव्यूलेशन के कुछ दिनों बाद भी शरीर का तापमान भी बढ़ सकता है। ध्यान रखें कि यह संकेत सिर्फ आपको ओव्यूलेट की ओर इशारा कर सकते हैं, ओव्यूलेशन की सटीक जानकारी नहीं दे सकते हैं। हालांकि यदि आप ओव्यूलेट चक्रों को जानने के लिए शरीर के तापमान को ट्रैक कर सकती है। बात करते हैं प्रेग्नेंट होने के लिए कितनी बार संभोग करना चाहिए। How often should you have sex to get pregnant. कई बार आपने पढ़ा होगा कि बार-बार संभोग करने से स्पर्म की गुणवत्ता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। कुछ अध्ययनों से यह पता चला है कि संयम के साथ दो से तीन दिनों के अवधि के बाद एकत्र किए गए शुक्राणु की गुणवत्ता बेहतर होती है। अध्ययनों से यह भी पता चला है कि हर एक से दो दिन में सेक्स करने वाले कपल्स में गर्भधारण की दर अधिक देखी जाती है। फर्टाइल विंडो के दौरान दिन में या हर दूसरे दिन में एक बार संबंध बनाने से आपके गर्भवती होने की संभावना बढ़ सकती है। हालांकि ध्यान रखें कि फर्टाइल विंडो के दौरान आप कई बार संभोग करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन अपने आप को एक शेड्यूल के लिए बाध्य न करें। इससे आप में अनावश्यक स्ट्रेस बढ़ सकता है। ध्यान रखें कि आदर्श संभोग संख्या वह होती है जिसमें आप सहज महसूस कर सकते हैं।
बात करते हैं प्रेग्नेंट होने के कुछ अन्य उपायों के बारे में। Other tips for getting pregnant. संभोग के अलावा भी कुछ ऐसे कारण होते हैं जिससे आप प्रेग्नेंट होने की संभावना को बढ़ा सकते हैं। सेक्स के अलावा भी कुछ ऐसे कारण भी शामिल होते हैं जिससे प्रजनन क्षमता को बढ़ाया जाता है। पहला कारण है ऑर्गेज्म। पुरुष के लिए अपनी महिला के साथी को गर्भवती करने के लिए स्खलन यानी कि इजैकुलेटिंग काफ़ी ज़रूरी होता है। हालांकि एक महिला को गर्भवती होने के लिए चरमोत्कर्ष यानी कि क्लाइमेक्स की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन महिला साथी के ऑर्गेज्म की गति यानी कि मूवमेंट ऑफ ऑर्गेज्म शुक्राणु को उनके गंतव्य के करीब ले जाने में मदद कर सकती है। दूसरा है वजन को कंट्रोल करें। प्रजनन क्षमता को बेहतर करने के लिए वजन का नियंत्रण होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप बहुत अधिक मोटे या फिर पतले हैं तो इससे आपकी प्रजनन क्षमता में प्रभावित हो सकते हैं। तीसरा है धूम्रपान न करें। धूम्रपान करने वाली महिलाओं को इनफर्टिलिटी और गर्भपात की संभावना बढ़ सकती है। इससे के अलावा इससे शुक्राणुओं की गतिशीलता भी कम हो सकती है। इसलिए अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती है तो धूम्रपान से दूर रहे। चार है कैफीन सीमित मात्रा में ले। कैफीन यानी चाय और कॉफ़ी का सेवन सीमित मात्रा में ले। एक दिन में पाँच कप से अधिक कॉफ़ी का सेवन करने से प्रजनन क्षमता में कम हो सकती है। आखिर में बात करेंगे इस वीडियो के सारांश के बारे में। Summary of this video. Pregnant होने के लिए संभोग करने का सही समय जानना बेहद ज़रूरी होता है। प्रेग्नेंट होने का समय मासिक धर्म चक्र के फर्टाइल बिंदु पर निर्भर करता है। इसी से निर्धारित होता है कि आप सबसे ओव्यूलेट कब होती है। वहीं प्रजनन क्षमता को बेहतर करने के लिए महिलाओं और पुरुषों को अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देने की आवश्यकता होती है। लेकिन ध्यान रखें कि अगर आप प्रेग्नेंट होने की कोशिश कर रही है और किसी कारण से प्रेग्नेंट होने में परेशानी हो रही है तो तुरंत अपना चेकअप कराएं ताकि प्रेग्नेंट न होने का सटीक कारण समय पर पता चल सके, साथ ही इसका समय पर इलाज शुरू किया जा सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।